तो हेलो दोस्तों, आज alcohol phenols and ethers का हम दूसरा वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें हम देखेंगे कि प्रिपरेशन ऑफ alcohol. तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखना। तो शुरू करें आज का वीडियो। तो देखो आज देखेंगे हम प्रिपरेशन ऑफ alcohol. हेडिंग डाल दो preparation of alcohol, preparation of alcohol. तो सबसे पहले हम किससे बनाएंगे? फ्रॉम alkyl halide से। Alkyl halide इसमें रिएक्ट्स करेंगे, रिएक्ट्स विद aques NaOH या aques KOH या moist AgOH, इतना यूज करेंगे हो हम रिएक्ट और उसे हम alcohol बनाएंगे। तो देख ले पहला एग्जांपल, कुछ, अ, alkyl halide क्या होते हैं देखो ज़रा। Alkyl halide कुछ ऐसे होते हैं, कुछ आर और एक्स, एक्स का मतलब होता है हेलोजन, अल्का इसे बोलते हैं alkyl halide. तो इसमें हम डालेंगे aques NaOH, तो क्या हो जाएगा, यहाँ से एक्स बाहर निकलेगा और यहाँ से OH अंदर आएगा। या इसमें डाल दो और aques KOH, ये दोनों एस एन, ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, या इसे S N, S N two, reaction है ये, और एस एन टू अच्छा खासा ओ एच माइनस देते थे और ओ एच माइनस यहाँ से एक्स की जगह आके अटैच होगा, तो आर कुछ ऐसे ओ एच अटैच होगा। तो ये बन गया भाई alcohol, किससे? Alkyl halide से। तो यहाँ से यहाँ कुछ कंडीशन ऐसी हो रही है, कुछ केस ऐसा हो रहा है, ये आर ने कुछ ऐसे एक्स को पूरी तरह से छोड़ा नहीं है और ये ओ एच ऐसे पीछे से आ, आकर पूरी तरह से लगा नहीं है, यानी कि लगने वाला है, और ये ओ एक्स छोड़ने वाला है और ओ एच को पकड़ने वाला है। ये ओ एच भी डेल माइनस है और ये भी डेल माइनस। कुछ लोग बोल रहे हो कि ये हमारी ज़िंदगी की कहानी हो रही है, एक बंदी छोड़ के जा रही है, दूसरी बंदी आ रही है। तो देखो अब देखेंगे हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं। देखो एग्जाम्पल, तो सबसे पहले एग्जाम्पल देखते हैं हम, कुछ ऐसा है, कुछ सी एस थ्री, उसमें बी आर लगा है और उसमें डाल दिया है एन ए ओ एच aques. तो क्या हो जाएगा भाई, यहाँ से बी आर के साथ ओ एच, बी आर निकल जाएगा और उसकी जगह ओ एच आएगा और एन ए बी आर बाहर निकलेगा। तो यहाँ से C S three O H ये बन गया alcohol, और क्या बाहर निकला, एन ए बी आर।
दूसरा एग्जाम्पल देखें, कुछ ऐसा है, सी टू एच फाइव है बी आर और उसमें डाल दिया aques KoH, तो उससे क्या होगा भाई, फिर वैसे ही बी आर बाहर निकलेगा और ओ एच उसे जा जाके लगेगा, जुड़ जाएगा C two H five O H और क्या बाहर निकला, के बी आर. ये बन गया आपका alcohol. और एग्जाम्पल देखो, तीसरा एग्जाम्पल कुछ ऐसा है, सी एच थ्री, यहाँ आई लगा है और यहाँ aques NaOH डाला है, कुछ भी डालो भाई, तो यहाँ से फिर से एक बार आई बाहर निकलेगा और जो ओ एच ग्रुप है ओ एच माइनस यहाँ के सी एच थ्री को अटैच होगा, C H three O H और बाहर क्या निकला, यहाँ से एन ए आई। कुछ ऐसा एग्जाम्पल ले लो, कुछ ये एग्जाम्पल ले लेते हैं, सी टू एच फाइव और यहाँ लगा है बी आर और उसमें डाल दिया moist AgoH. यहाँ क्या होगा, यहाँ से बी आर बाहर निकलेगा और ओ एच जाके जुड़ेगा, सी टू एच फाइव और या ओ एच और बाहर क्या निकला, ए जी आई। बोले यहाँ तक समझ में आया सबको। तो इन रिएक्शन से हमें alcohol तो मिल रहा है भाई, मगर इन रिएक्शन की एक बुराई है। क्या बुराई है देखते हैं हम आगे। ये सारी reaction S N two reaction है। कौन सी, S N two nucleophilic substitution. तो इसे मिटा दे, इसे जल्दी से नोट कर लो। अब देखते हैं इसकी बुराई क्या है भाई। अब देखो ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। ये देते हैं S N two reaction, S N two reaction देते हैं। आपको एक बात दिमाग में फिट कर लो कि जहाँ जहाँ एस एन टू रिएक्शन हो रही है वहाँ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होनी ही होनी है। तो nucleophilic substitution, sorry nucleophilic S N two को ही बोलते हैं। जहाँ जहाँ एस एन टू रिएक्शन होती है वहाँ एलिमिनेशन रिएक्शन होनी ही होनी है। अब देखो एलिमिनेशन रिएक्शन, एलिमिनेशन रिएक्शन, ये रिएक्शन वहाँ होनी ही होनी है। जहाँ जहाँ तुम्हें एस एन टू रिएक्शन दिखे वहाँ एलिमिनेशन रिएक्शन हो जाती है भाई। तो देखो को इस एलिमिनेशन रिएक्शन की ऑर्डर देखें हम, elimination reaction acquires order is, इसकी ऑर्डर देखो क्या है, इसकी ऑर्डर है भाई three degree greater than two degree और ग्रेटर देन वन डिग्री। इस एलिमिनेशन रिएक्शन सबसे ज़्यादा थ्री डिग्री, थ्री डिग्री में होता है। थ्री डिग्री में सबसे ज़्यादा एलिमिनेशन रिएक्शन होता है। और पूरी कंडीशन, पूरे रिएक्शन के साथ ऐसा होगा, एस एन वन के साथ होगा, आ, कुछ ई वन रिएक्शन के साथ ऐसा ही होगा, ई टू रिएक्शन के साथ ऐसा ही होगा। बस एक एस एन टू छोड़ के एक एस एन टू में ही सिर्फ ऐसी कंडीशन होती है, one degree greater than two degree greater than three degree, कुछ ऐसी कंडीशन हो रही है। सिर्फ एक, एक ही ऐसा है एस एन टू। और जहाँ जहाँ एस एन टू हो रहा है वहाँ एलिमिनेशन रिएक्शन होगा ही होगा।
अब देखते हैं कुछ वन डिग्री अल्को वन डिग्री वाला एग्जाम्पल लेके, कुछ ऐसा वन डिग्री वाला ले लेते हैं, C H three C H two और यहाँ लगा है बी आर. ये वन डिग्री alkyl halide है और उसमें डाल दिया हमने एक्वियस NaOH, तो क्या हो जाएगा भाई, तो यहाँ से बी आर बाहर निकलेगा और ओ एच अटैच होगा यहाँ। ये तो कहानी होगी, एस एन टू है यहाँ, एस एन टू रिएक्शन में ऐसा तो होगा ही भाई, C H three C H two और यहाँ ओ एच और यहाँ से N A B R plus N A B R, यहाँ से एन ए बी आर बाहर निकला। और यहाँ एलिमिनेशन रिएक्शन भी होगा भाई, एलिमिनेशन रिएक्शन, एलिमिनेशन रिएक्शन भी होगा यहाँ। एलिमिनेशन रिएक्शन में क्या होता है देखो ज़रा, एलिमिनेशन रिएक्शन में यहाँ का सी एच थ्री में से एक हाइड्रोजन निकलेगा और यहाँ से ओ एच यानी कि एच टू ओ बाहर निकलेगा और एन ए बी आर तो बाहर निकलेगा ही निकलेगा। तो यहाँ से सी एच थ्री से एक हाइड्रोजन बाहर निकला तो इसकी एक वैलेंसी कम पड़ गई, तो उसके लिए हमने एक डबल बॉन्ड दे दिया, तो ये हो गया भाई अल्केन। तो C H two double bond C H two और यहाँ से एक एच बाहर निकला और यहाँ से ओ एच क्या निकला बाहर, एच टू ओ, और क्या बाहर निकला यहाँ से एन ए बी आर से एन ए बी आर. तो यही परेशानी थी कि एलिमिनेशन रिएक्शन होके को कुछ अल्काइल भी बन रहा है यहाँ, यही इसकी परेशानी है। तो टू टू डिग्री तक की बात, टू डिग्री होगा तब तक की बात भी ठीक है, अगर थ्री डिग्री होगा तो उसमें सिर्फ और सिर्फ एलिमिनेशन रिएक्शन ही होगा, थ्री डिग्री में एस एन टू नहीं होगा। देखो ज़रा, होगा हम नहीं बोल रहे होगा, मगर बहुत ही रेयर कंडीशन में थ्री डिग्री में एलिमिनेशन रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा होगा और एस एन टू में बहुत ही कम। ऐसे ही ऑर्डर याद कर लो, इसे मिटा देते हैं, कुछ थ्री डिग्री वाला एग्जाम्पल आपको समझा देते हैं। थ्री डिग्री में only one S N two sorry elimination reaction ही होगा। इसकी ये परेशानी है, इसलिए इसे एन सी आर टी में ऐसे एग्जाम्पल नहीं देते, डायरेक्ट अल्कीन से अल्कीन में एच टू ओ ऐड करके alcohol बना देते हैं। तो देखो ज़रा थ्री डिग्री alkyl halide क्या होता है, सी एस थ्री, यहाँ सी, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ नीचे सी एस थ्री और यहाँ लगा है बी आर. तो इसमें डाल दिया aques NaOH, तो यहाँ सिर्फ सिर्फ और सिर्फ ओनली एलिमिनेशन रिएक्शन ही होगा, एलिमिनेशन रिएक्शन। तो क्या हो जाएगा, यहाँ से एक एच बाहर निकलेगा, इस कार्बन की वैलेंसी कम पड़ जाएगी, यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनेगा C S three C double bond, यहाँ सी एच टू और यहाँ सी एस थ्री। और क्या क्या बाहर निकला, यहाँ से N A B R, N A B R plus, और क्या बाहर निकला, यहाँ से ओ एच और यहाँ से एक एच, यानी कि एच टू भी बाहर निकला। तो यहाँ तक कहानी आपको समझ में आई क्या हुआ होगा, हो रहा है। तो आज का ये, अ, वीडियो करते हैं ख़त्म एलिमिनेशन रिएक्शन का, एस एन टू रिएक्शन का, और अगले वीडियो में हम अल्कीन से अल्कीन में एच टू ओ मिक्स करके आपको प्रिपरेशन ऑफ alcohol बना देंगे। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए या ना आए वो अलग बात है, समझ तो आया होगा। समझ में आने से यही हमारा मोटिव रहता है कि ये आपको समझ में आए। तो समझ में आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए। तो इस वीडियो का टारगेट रखते हैं कुछ पंद्रह लाइक का। आप ये पूरा करोगे या नहीं ये तो सब आपके बात, आपके हाथ में है। तो आज का ये वीडियो, वीडियो करते हैं ख़त्म, और फिर से एक बार मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तो तब तक के लिए वेरी ऑल द बेस्ट.